माइंक यादो ने डिब्यू मैच में ही गेंद से मचाया हाकार T20 वालकाप 2026 के लिए सीधे ली एंट्री पक्का हो गया शमी के उतरा दिकारी होंगे माइंक सुर्या ने भी कर दिया साफ गायल शेर की तरह मैदान में दाहर रहे थे माइंक यादों मिठी को चूमकर मैदान पर उतरे थे डेड़ सो की रफटार से गेंद डाल कर मचा दी संसरी पहली बार कहां पे बंगलादेश की पैर गेंद में जस्परीत बंबरा सिधार गेंद में शमी वाली रफटार गेंद को बना दिया ज्वाला मुखी पहले ही मैच में बहुत बड़ा कमाल कर गए माइंक यादों गंभीर ने भी मान लिया लोहा खड़ा करने का काम किया और उनको क्यों दूसरा मोहमद शमी कहा जा रहा है याद होगा कि आईपियल के दौरान माइंक यादों ने तबाही मचानी शुरू कर दी लेकिन चोट की वजह से वो बाहर हो गए थे लेकिन क्या गजब की वापसी माइंक यादों ने कर दी और अ टीम से वो हमेशा के लिए जुड़े रहने वाले गौतम गंभीर ने ही प्लान तयार किया थो और सुरे कुमार यादों ने उस पर मोहर लगा दिया कि माइंक यादों को जल्द से जल्द टीम में लाना चाहिए और हुआ भी वही जैसे ही माइंक यादों अपनी गेंद के स माइंक यादों ने की हालांकि उनको खाम्याबी एक विकेट की ही मिली लेकिन उनकी गेंद बाजी बहुत तगडी रही यही वज़रही कि ऐसा माना जा रहा है कि अब टीम इंडिया के टीम में माइंक यादों हमिशा के लिए आ गए हैं बतादे कि अपने डेबियू मैच म उन्हों ने 149 तश्मला 9 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेकने का रिकॉर्ड अपने नाम दर्श कर लिया जिस करन से अब ऐसा माना जारा कि टीटोनी फॉर्मेट पे माइंक यादों टिम इंडिया के लिए सबसे बड़े मैच विनर साबित हो सकते हैं कई भारत को अभी कई मैच जिताएंगे 22 साल का ये लड़ता अगर सब कुछ ठीक रहा तो यकीन मानिये भारत का सबसे खास गेंद बास बनेगा और जस्परीत मुम्रा की तरह दुनिया पर राज करेगा लेकिन माइंक यादों कियाने से कही न कहीं मुकेश कुमार और मुहमत स दुनिया का कोई भी बल्लेबास उनको खेल नहीं पाएगा और ये गेंद बास सर्फ और सर्फ तबाही मचाएगा देखना यही कि माइंक यादों कितनी लंबी पारी अपनी खीशते हैं मगर हर को यही दुआ कर रहा है किस लड़के को चोटना लगे दोस्तों माइंक आदो कि गेंद बासी पर आप क्या कहेंगे कॉमेंट में बताएं